डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। हमारे चैनल के आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं bstc एग्जाम की कट ऑफ के बारे में। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे पेपर का लेवल कैसा था और कट ऑफ क्या रह सकती है। ये वीडियो हमने 500 से ज़्यादा विद्यार्थियों पर सर्वे करने के बाद, उनके अंक देखने के बाद हमने तैयार किया है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। जल्दी से देख लेते हैं कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो देखिए, कट ऑफ के बारे में हम जानते हैं। इससे पहले आपने हमारे पिछले वीडियो जो कि bstc answer की को लेकर बनाए गए थे, जिसमें हमने सभी 200 क्वेश्चंस के आंसर बताए थे, अगर वो वीडियो नहीं देखे तो वो वीडियो ज़रूर देखें। तो चलिए देखते हैं कट ऑफ। देखिए, कट ऑफ की बात करने से पहले आप सभी को पता होना चाहिए कि जो हमारा पेपर था वो 200 क्वेश्चन आए थे उसमें, यानी कि मानसिक योग्यता के 50 क्वेश्चन थे, राजस्थान जीके के 50 क्वेश्चन, शिक्षण अभिक्षमता 50 क्वेश्चन थे, अंग्रेजी के 20 और हिंदी के 30 क्वेश्चन थे। और जो संस्कृत के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए हिंदी की जगह पर वहाँ पर संस्कृत थी। और अंक की बात करें तो प्रत्येक क्वेश्चन 3 अंक का था, यानी 50 क्वेश्चन तो 150 अंक के थे, राजस्थान जीके की भी 150, यानी हर क्वेश्चन 3 अंक का था और कुल 200 क्वेश्चन थे। इस जो हमारा पेपर था इसमें किसी प्रकार की माइनस मार्किंग नहीं थी, यानी कि अगर आपने कोई क्वेश्चन गलत भी कर दिया तो उसके नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है। तो चलिए अब और जानते हैं क्या स्थिति रहने वाली है। अब जो क्वेश्चन थे हम मैंने बता दिया है। अब कितने क्वेश्चन नॉर्मल सही होने पर अच्छी स्थिति बन सकती है। देखिए, जो bstc की परीक्षा देने वाले थे, ये जो कट ऑफ है वो ज़्यादा नहीं रहने वाली है। क्यों? क्योंकि कोचिंग संस्थान बंद थे और इसके साथ ही जो विद्यार्थी थे उनकी पूरी तैयारी नहीं हो पाई थी। तो चलिए हम पहले ये जान लेते हैं कितने क्वेश्चन अगर आपके सही है तो आप एक अच्छी स्थिति में हैं। तो देखिए, सबसे पहले मानसिक योग्यता के क्वेश्चन की, मानसिक योग्यता के 50 क्वेश्चन आए थे। अगर 50 क्वेश्चन में से 35 क्वेश्चन अगर किसी ने सही कर लिए तो वास्तव में बहुत अच्छी स्थिति में है। क्यों? क्योंकि मानसिक योग्यता के प्रश्नों को हल करने में समय काफ़ी लगता है। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे भी हैं जिन्होंने बताया कि हमारे क्वेश्चन सर मेंटल एबिलिटी के छूट गए थे, क्योंकि उनको हल करने में काफ़ी समय ज़्यादा वेस्ट हो गया था। इस कारण अगर 35 क्वेश्चन अगर आपके सही है तो यकीन मानिए आप बहुत अच्छी स्थिति में हैं। अब और बात करते हैं राजस्थान की सामान्य जानकारी के क्वेश्चन जो कि 150 थे, उनमें से उसमें भी देखिए जो लेवल था वो एवरेज कह सकते हैं, ज़्यादा हार्ड भी नहीं था तो ज़्यादा सरल भी नहीं था। यानी अगर 30 क्वेश्चन, 50 में से 30 क्वेश्चन राजस्थान जीके के अगर किसी के सही हो रहे हैं तो वास्तव में बहुत अच्छी स्थिति में होने वाला है।
और उसका सिलेक्शन भी होने वाला है। तो मानसिक योग्यता के क्वेश्चन अगर 35 क्वेश्चन सही है और राजस्थान जीके के अगर 30 क्वेश्चन सही है तो आप अच्छी स्थिति में है। क्यों? क्योंकि जो एसटीसी की तैयारी करने वाले विद्यार्थी है उनकी इतनी तैयारी नहीं हो पाती है। वो उन्होंने कुछ विद्यार्थी ऐसे होते हैं जिन्होंने जस्ट अभी ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम दिया दिया था और कुछ विद्यार्थी ऐसे होते हैं जो तैयारी कर रहे होते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो बीएड वाले होते हैं, बीएड की तैयारी कर रहे होते हैं, जो ग्रेजुएशन कर लिया होता है तो वो एसटीसी की तैयारी बहुत कम संभावना में चांस में करते हैं। तो और इसके अलावा कोचिंग संस्थान बंद थे कोविड नाइन्टीन के कारण, तो बहुत सारे रीजन है, वो सब मैं बताने वाला हूँ। राजस्थान जीके के 30 क्वेश्चन और शिक्षण अभिक्षमता के, देखिए शिक्षण अभिक्षमता के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सरल थे, तो 35 से 40 क्वेश्चन अगर आपके सही हो गए तो आप एक अच्छी स्थिति में हैं। अंग्रेजी बिल्कुल एवरेज लेवल का था, इसमें अगर आपके 20 में से 10 क्वेश्चन भी सही है तो भी आप एक अच्छी स्थिति में हैं। और हिंदी के क्वेश्चन की बात करूँ तो हिंदी एवरेज लेवल का था, ज़्यादा सरल भी नहीं था, कुछ क्वेश्चन घुमाने वाले भी थे, तो यानी कि 30 क्वेश्चन में से 20 आपके सही है तो आप बहुत अच्छी स्थिति में हैं। यानी आप एक एवरेज देख सकते हैं। इस लेवल पे अगर आपके क्वेश्चन सही हुए हैं तो आपका श्योर सिलेक्शन होने वाला है। मैं अभी फाइनल कट ऑफ भी बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले हम इस पर चर्चा कर रहे हैं। तो देखिए, पेपर कठिन भी नहीं होने वाला है, यानी जो पेपर का लेवल था वो कठिन नहीं था, वो एक एवरेज पेपर था। लेकिन विद्यार्थी जो कि परीक्षा देने वाले होते हैं उनका लेवल भी नहीं होता इतना, क्योंकि वो किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले नहीं होते, वो फ्रेश तैयारी वाले विद्यार्थी होते हैं, इसलिए ज़्यादा उनकी संभावना नहीं बनती, ज़्यादा वो क्वेश्चन सही अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं, उनको क्वेश्चन आसानी से सही नहीं कर पाते हैं। तो देखिए हमारा एवरेज निकला, जो कि हम देखते हैं राजस्थान जीके के मैंने बताया 35 क्वेश्चन सही है, तो यानी 35 को 3 से गुना करेंगे 105 क्वेश्चन अगर जीके में आ रहे हैं अच्छी स्थिति में है। फिर मानसिक योग्यता के भी मैंने बताए थे 30 क्वेश्चन, तो यानी 90 क्वेश्चन। फिर हमने देखा टीचिंग एप्टीट्यूड, अगर इसके में भी 105 नंबर बनते हैं, अंग्रेजी के 30 नंबर बनते हैं और हिंदी के 60 नंबर बनते हैं। यानी कुल मिलाकर अगर आपके 390 नंबर आ रहे हैं तो श्योर आपका सिलेक्शन होगा। अब यहाँ पर 10 20 10 15 नंबर ऊपर नीचे रह सकते हैं, लेकिन ये स्थिति हो सकती है। मैं भी यहाँ पर कैटेगरी वाइज कट ऑफ भी बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले हमें पेपर का एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम देखते हैं अभी कोचिंग संस्थान बंद थे, दूसरा विद्यार्थियों को पूरी तैयारी नहीं हो पाई थी। और इसमें जो कंपटीशन हमारे जो विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं की कट ऑफ जाती है, जैसे पटवारी है, ग्राम सेवक की है, अभी एलडीसी की थी, सेकंड ग्रेड की हो, पीटीआई की हो, उन उस प्रकार नहीं जाती है, क्योंकि इसमें बच्चे इस तैयारी के लेवल के नहीं होते हैं। तो और जो विद्यार्थी, अगर कोई विद्यार्थी, आप ज़्यादातर विद्यार्थी आपसे ऐसे भी मिलेंगे जो कहेंगे कि मेरे 400 से ज़्यादा सही है, मेरे 500 सही है, इस प्रकार की आपको गलत जानकारी भी देंगे। लेकिन आपको निराश नहीं होना है, क्योंकि जो पेपर देता है उसको पता चल पता चलता है कि पेपर किस प्रकार का आया। बाकी ज़्यादातर लोग जिनकी तैयारी नहीं होती है तो वो आपको ऐसे ही भ्रमित करते रहते हैं। तो आपको मिलेंगे, कहेंगे कि 400 से ज़्यादा रहेगी, साढ़े चार सौ जाएगी, लेकिन यह है चार साढ़े चार सौ जाने वाली नहीं है। अगर 400 के लगभग आपके नंबर आ रहे हैं तो आपका श्योर सिलेक्शन होने वाला है। चलिए अब हम Category वाइज भी जान लेते हैं क्या स्थिति रहने वाली है। तो हम Category में मेल फीमेल की बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल Category की। तो देखिए जनरल Category में सभी कैटेगरियों से बच्चे आ जाते हैं, S C, S T, O B C, E W S और भी जितनी भी है, सभी ज़्यादातर जो ज़्यादा सभी Category Category के जो ज़्यादातर होशियार बच्चे हैं वो सभी इनमें चले जाते हैं। इसलिए इसकी कट ऑफ मेल की बात करूँ तो 415 से 425 नंबर आपके अगर आ रहे हैं और आप जनरल Category में आते हैं तो आपका श्योर सिलेक्शन होने वाला है। फीमेल की बात करें तो फीमेल की 410 से लेकर 415 नंबर एक अच्छी स्थिति में है। यहाँ पर पाँच से दस क्वेश्चन, दस नंबर ऊपर या नीचे हो सकते हैं, लेकिन ये हमारा एक अनुमान है और ये अनुमान वैसे सटीक साबित होने वाला है। तो जनरल 415 से 25 मेल और 410 से 415 फीमेल ये कट ऑफ रहने वाली है। अब बात करते हैं ओबीसी की। तो ओबीसी Category की जो कट ऑफ है वो भी 410 से 400 सॉरी 400 से 410 नंबर रहने वाली है। फीमेल की 390 से 400 अंक रहने वाली है, क्योंकि ओबीसी भी जनरल के बराबर ही माना जाता है। इसकी कट ऑफ ओबीसी और जनरल की दोनों की लगभग सेम ही रहती है, केवल पाँच सात नंबर का इसमें थोड़ा डिफरेंस रहता है। और अब बात करते हैं हम नेक्स्ट Category की। अब बात करते हैं हम हमारी जो अगली Category है एससी। देखिए एससी की जो कट ऑफ है वो तीन सौ पचासी से तीन सौ पचानवे नंबर रहने वाली है और एससी में फीमेल की 380 से 390 कट ऑफ रहने वाली है। अब बात करते हैं एसटी की। तो एसटी की जो कट ऑफ है 380 से 390 नंबर रहने वाली है और फीमेल की 360 से तीन सौ पिचहत्तर रहने वाली है। सबसे कम cut off ST female की जाएगी, क्योंकि आप सब जानते हैं एसटी में जो महिला साक्षरता दर है बहुत कम है और 360 से तीन सौ पिचहत्तर सबसे कम cut off ST female की जाएगी। अब देखिए कुछ लोग विद्यार्थी ये भी कह रहे हैं ई डब्ल्यू एस की कितनी जाएगी, तो देखिए ई डब्ल्यू एस की जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं उन सब के आधार पर मैं ये कह सकता हूँ एस सी एस टी से ऊपर और ओ बी सी से नीचे, यानी कि एक अनुमान मान के चले हम तो 390 से 400 के बीच ई डब्ल्यू एस की मेरिट जाने वाली है। और अब देखिए आपको ये कट ऑफ बिल्कुल सटीक साबित होने वाली है, यकीन मानिए आप, क्योंकि अब बहुत सारे मैं वीडियो भी देखे मैंने, बहुत सारे विद्यार्थियों से सुना भी है कि सर इतने तो इतने अंक तो मेरे उस मित्र के आ रहे हैं। देखिए आप उसके क्वेश्चंस को सही मिलाएंगे तो आपको पता चलेगा, बाकी ज़्यादातर लोग डींगे हाँकेंगे कि मेरे इतनी सही है, पिछली बार ये गई। जब पेपर देते हैं बच्चे तब पता चलता है कि पेपर कैसा आया। हम राजस्थान जीके की बात करें तो जीके में भी कुछ क्वेश्चन ऐसे घुमा फिरा कर पूछे गए थे जो एक प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाला विद्यार्थी भी आसानी से नहीं बता सकता। जैसे हम ग्रंथों के नाम ले लें, मध्य भारत सभा के बारे में ले लें, और एक वो रणधार जो पुस्तक थी वो ले लें। इस प्रकार यानी 8 से 10 क्वेश्चन ऐसे थे जो हार्ड लेवल के थे राजस्थान जीके में भी, और हिंदी में भी कुछ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट थे, कुछ सरल भी थे, लेकिन कुछ क्वेश्चन यानी कि 4 से 5 क्वेश्चन थोड़े डिफ़िकल्ट लेवल के थे, बाकी एवरेज थे। और मेंटल एबिलिटी की बात करें, मेंटल एबिलिटी थी इजी, लेकिन उन क्वेश्चन को हल करने में काफ़ी समय लगता है, तो बहुत सारे विद्यार्थियों के क्वेश्चन छूट भी गए थे, और जिस कारण हम कह सकते हैं कि ये कम जाएगी। शिक्षण अभिक्षमता की बात करूँ तो सबसे सरल वो शिक्षण अभिक्षमता के क्वेश्चन थे, टीचिंग एटीट्यूड में जो क्वेश्चन थे वो काफ़ी सरल थे, तो वो ज़्यादातर बच्चों के वो सही है। सबसे सरल पार्ट शिक्षण अभिक्षमता ही था। तो यकीन मानिए अगर आपके 400 से आप किसी भी कैटेगरी में हो और अगर आपके 400 से ज़्यादा अंक आ रहे हैं तो आप एक सेफ जोन में हैं, पूरी संभावना रहने वाली है। तो दोस्तों ये वीडियो हमने विभिन्न विद्यार्थियों से चर्चा करने के बाद तैयार किया है। वीडियो के के बाद आपकी भी क्या राय बनती है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि हम और उस पर विचार कर सकें। तो उम्मीद है आपको हमारी कट ऑफ का ये आज का सेगमेंट पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने कमेंट करके बताएं ताकि और ज़्यादा से ज़्यादा हम अच्छे वीडियो बना सकें। Thank you for watching, bye.